सभी श्रोताओं को मेरी तरफ से दोनों हाथ जोड़कर संध्या का प्रणाम। महान संत गुरु रविदास महाराज जी का जीवन और उनके उपदेश मानवता को सही मार्ग दिखाने का प्रकाश स्तंभ है। उनका एक महत्वपूर्ण गहन विचार है, सहज पके सो मीठा होए। इसका अर्थ है कि जो चीज़ धीरे धीरे समय के साथ पकती है वह मीठी और सार्थक होती है। ये विचार हमें धैर्य, समर्पण और समय के साथ स्वाभाविक विकास का संदेश देता है। महान संत गुरु रविदास महाराज जी ने हमेशा जीवन में संतुलन और धैर्य का महत्व समझाया। उन्होंने सिखाया कि जीवन में कोई भी सफलता और आध्यात्मिकता उन्नति तभी प्राप्त होती है जब हम धैर्यपूर्वक प्रतीक्षा करें और अपने कर्मों पर ध्यान दें। जैसे फल धीरे धीरे पकता है और जब वह पूरी तरह पक जाता है वह बहुत मीठा और स्वादिष्ट होता है, वैसे ही जीवन में सच्ची सफलता और सुख भी समय के साथ ही प्राप्त होते हैं। एक बार उनके एक शिष्य ने गुरु रविदास महाराज जी से पूछा कि गुरु जी, मैं जल्दी से मोक्ष प्राप्त करना चाहता हूँ, क्या इसका कोई त्वरित उपाय है? गुरु जी ने मुस्कुराते हुए कहा, सहज पके सो मीठा होए। उन्होंने समझाया कि आध्यात्मिक उन्नति कोई त्वरित प्रतिक्रिया नहीं है, इसके लिए समय और धैर्य की आवश्यकता होती है। जैसे बीज को अंकुरित होने, बढ़ने और फल देने में समय लगता है, वैसे ही आत्मा की उन्नति भी धीरे धीरे होती है। यदि हम जीवन में धैर्य और शांति बनाए रखते हैं और अपने कर्मों में निरंतरता और समर्पण रखते हैं तो समय के साथ हमारे प्रयासों का फल अवश्य मिलेगा। जल्दीबाजी में की गई कोई भी चीज़ ना तो स्थायी होती है और ना ही उसका स्वाद मीठा होता है। इसलिए महान संत गुरु रविदास महाराज जी हमें सिखाते हैं कि जीवन में धैर्य रखें, ईश्वर की भक्ति में लगे रहें और सही समय आने पर इसका फल अवश्य मिलेगा। इस प्रकार सहज पके सो मीठा होए संदेश हमें सिखाता है कि सफलता और आनंद समय और धैर्य के स्वाभाविक रूप में मिलते हैं। दोस्तों, वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। अच्छी लगे तो इसे लाइक करें और दोस्तों में शेयर करें। अगर अभी आप चैनल में नए हैं तो सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। शाम को फिर मिलूंगा पाँच बजे ऐसे ही प्रेरणादायक वीडियो के साथ। तब तक जय guru ravidas ji महाराज, जय भीम। शुभ रात्रि दोस्तों।